नमस्कार साथियों, ये देख लीजिए, जिस साथी ने haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड से HBSE की दसवीं और बारहवीं क्लास में अगर कंपार्टमेंट था तो उसके लिए सिर्फ दो दिन बाकी हैं। जल्दी देखो, सिर्फ दो दिन बाकी। और कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी भी मैं इसके अंदर बताऊंगा आपके जो काम की होगी साथियों। छब्बीस छः दो हज़ार बाईस की ताज़ा जानकारी। और उससे पहले ये देखिए, अगर किसी साथी ने कंपार्टमेंट का फॉर्म नहीं भरा है, फॉर्म भरने से लेकर प्रिंट तक घर बैठे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। दसवीं और बारहवीं पूरी जानकारी है। छब्बीस छः की ये वीडियो, इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उससे फॉर्म भर सकते हैं HBSE का। बिल्कुल स्टार्टिंग से बताऊंगा, आप ये देख लीजिए। जैसे ही आपने गूगल पर लिखा HBSE, ठीक है, HBSE लिखते ही सबसे पहले आपके पास इस तरह का लिंक आ जाएगा। ये देख लीजिए, इस लिंक के ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा, board of school education Haryana. इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देख लीजिए नई साइट ओपन हो जाएगी। इसके ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है मैन, मैन वेबसाइट पे। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने एक और नई इंटरफेस आ जाएगा। ये देख लीजिए, haryana बोर्ड की साइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आप नीचे आते जाइए, नीचे आते जाइए और यहाँ पे ये देख लीजिए second option, online submission secondary and senior secondary, यानी कि दसवीं और बारहवीं कंपार्टमेंट एप्लीकेशन फॉर्म एग्ज़ाम जुलाई, यानी कि जुलाई के अंदर आपका एग्ज़ाम हो जाएगा और आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये देख लीजिए, सबसे पहले सिर्फ दो दिन हैं बाकी, बीस छः दो हज़ार बाईस से लेके अट्ठाईस छः दो हज़ार बाईस, यानी कि आज होगी छब्बीस तारीख। अट्ठाईस तारीख को आपके फॉर्म की फ़ीस रहेगी नील। और अगर आप अट्ठाईस तारीख तक भी फॉर्म नहीं भरते तो उनतीस से लेके एक सात तक आपके लगेंगे सौ रुपये, दो सात से चार सात तक आपके हो जाएंगे तीन सौ रुपये, आगे आपके हो जाएंगे हज़ार रुपये, यानी कि आठ सौ रुपये प्लस करते जाइए। आठ सौ में सौ रुपये नौ सौ हो जाएगी, फिर आपकी ग्यारह सौ हो जाएगी, फिर आपकी अट्ठारह सौ रुपये हो जाएगी फीस। इसीलिए साथियों सिर्फ दो दिन और बाकी हैं। अगर आपने कंपार्टमेंट का फॉर्म नहीं भरा है तो आप जल्दी से जल्दी भर लीजिए। और उससे पहले जिस साथी ने फॉर्म भर लिया, अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें सुनिए। जिस साथी ने फॉर्म भर लिया तो उसके कुछ साथी कह रहे थे कि हमें फॉर्म में दिक्कत आ रही है, हमारी फीस कट गई, हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं आया। तो आप फॉरगेट यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ से क्लिक here पर क्लिक करके निकाल सकते हैं। यहाँ से आपकी यूज़र नेम और पासवर्ड आईडी आ जाएगी। दूसरी बात है, अगर आपकी फ़ीस डबल कट गई है, पहले भी फीस कट गई थी और अब दोबारा से फिर कट गई है, तो आप ये रिफंड फॉर्म पर फॉर्मा भर सकते हैं। आप इसको डाउनलोड करके इस, इस फॉर्म को आप भेज सकते हैं। अगर आपकी फ़ीस दोबारा से कटी है तो, तो आपको ये फॉर्म भर के फिल करके भेजना पड़ेगा HBSE बोर्ड में। ठीक है, आपको सिर्फ after submission payment through net banking, credit card, any, यानी कि आप किसी से भी ये पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट को एडवाइस दी जाती है कि अपना password ID send their registered email ID, mobile number. ठीक है, इसके अंदर ज़रूर अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ज़रूर डालें। दूसरी बात, अगर कोई फॉर्म में आपके दिक्कत आ जाती है तो आप इन नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये देख लीजिए आपके सामने नंबर है, आप चेक कर लेना। और फिर भी इन नंबरों में आपकी बात नहीं हो पाती, सर्वर बिजी रहता है, तो आप इस पर मेल कर दीजिएगा। ये वाली, इस पर आप अपनी क्वेरी लिख के उस पर मेल कर देना, आपकी बात को सुना जाएगा और आपके पास में दोबारा से मेल आ जाएगी। ठीक है, उससे आगे उससे आगे ये देख लीजिए, इनकी एक गाइडलाइन चल रही है कि सर्वर डाउन रहेगा। ठीक है, server will be done between सात पी एम टू आठ पी एम मेंटेनेंस पर्पज, यानी कि इसमें कार्य चल रहा है अभी सर्वर, इसीलिए थोड़ा सा डाउन मिलेगा आपको। ठीक है, तो आप तक ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें और ये आप तक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि सिर्फ दो दिन बाकी हैं, आठ सौ रुपये आपकी फ़ीस के कटेंगे। और आपको वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा कि किस तरह से आपको फॉर्म भरना है घर बैठे। आपको किसी सी एस सी वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे आराम से भर सकते हैं। ज़्यादा लंबी बात नहीं है, सिर्फ दो मिनट का काम है। तो आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।